Radhe Radhe दोस्तों, तो चलिए शुरुआत। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए शो की शुरुआत करते हैं, जहां पर कान्हा दाऊ से शकुनी के बारे में बता रहे होते हैं। वो दाऊ से कहते हैं, शकुनी मेरी ही तरह बलवान, बुद्धिमान और अधिक विवेक वाला व्यक्ति है। बस फर्क इतना है कि मैं अपनी सारी ऊर्जा धर्म स्थापना में लगाता हूँ और वो अपनी सारी ऊर्जा अपना बदला पूरा करने के लिए और गलत कामों में लगाता है। कान्हा दाऊ से कहते हैं कि अभी तक तो शकुनी ने अपने पास से चल भी दिए होंगे, वो पांचाल जरूर आएगा दुर्योधन को लेकर, क्योंकि उसका असली उद्देश्य तो यही है कि वो शिखंडिनी से भेंट कर सके। वहीं दूसरी ओर हस्तिनापुर में शकुनी अपने षड्यंत्रों को अंजाम दे रहा होता है। तभी वहां पर एक व्यक्ति आता है जो कि मदद के लिए गुहार लगाता है शकुनी से, लेकिन शकुनी उसकी मदद करने के लिए मना कर देता है। वो उससे कहता है कि अगर तुम्हें कोई परेशान कर रहा है तो तुम उसके ऊपर वार करो, या तो फिर मर जाओ या फिर मार दो, और अगर तुम सीधे वार करके नहीं जीत पा रहे हो तो तुम पीठ पीछे वार करो। इस पर वो व्यक्ति कहता है, आप मुझे ऐसा कैसे सिखा सकते हैं जबकि आप एक क्षत्रिय हो। शकुनी उससे कहता है, अपनी मदद स्वयं ही करनी चाहिए, अब तुम्हारे ऊपर है तुम क्या करते हो, स्वयं मर जाते हो या फिर उसे मार देते हो। तभी वो व्यक्ति कहता है, नहीं मुझे नहीं मारना, मैं उन सबों को मार दूंगा, सामने से नहीं तो मैं पीठ पीछे मारूंगा। अब ये सुनकर शकुनी तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। तभी वहाँ दुशासन आता है और वो पांचाल से आए हुए निमंत्रण के विषय में बात करता है। वहीं दूसरी ओर दुर्योधन बहुत ज़्यादा परेशान होता है, उसे यकीन नहीं हो रहा होता है पांडव की मौत हो चुकी है और वो उनकी हड्डियों को देख रहा होता है। कर्ण समझाने की कोशिश करते हैं कि देखो मित्र, ये पांडव अब ख़त्म हो चुके हैं, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि वो जीवित हैं। तभी शकुनी वहां आके कर्ण की बातों में अपनी सहमति दिखाते हैं। वहीं अब शकुनी दुर्योधन को पांचाल चलने के लिए मनाते हैं और वो कहते हैं, द्रौपदी जितनी खूबसूरत कन्या इस पूरे संसार में नहीं है, वहीं द्रुपद और धृष्टद्युम्न जैसे महान योद्धा हमारे बहुत काम देंगे और सिर्फ तुम्हें हस्तिनापुर का युवराज नहीं बल्कि तुम्हें पूरे राज्यों का सम्राट बनना, हर एक राज्य पे राज करना है, इसीलिए ये विवाह बहुत ज़्यादा उत्तम होगा। दुर्योधन तैयार हो जाता है पांचाल चलने के लिए। वहीं बरसाना में राधा के लिए एक सभा बुलाई गई होती है, जहाँ पे राधा को अपना अपराध स्वीकार करना होता है, लेकिन राधा हमेशा की तरह सच का साथ देती हैं और वो पूरी सभा के सामने कहती हैं कि मैं ये कतई नहीं स्वीकार करूँगी कि मेरा और कृष्ण का प्रेम अनुचित है और वैसे भी मैं ऐसा क्यों करूँ जब हमारा प्रेम परिशुद्ध है और ये करने से संसार क्या सोचेगा हमारे बारे में, हमारे रिश्ते पे सदैव संदेह करेगा। मैं ऐसा कतई नहीं कर सकती, इसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिए आप लोग। अब ये सुनकर कुटिला और अयन तो आग बबूला हो जाते हैं और वो राधा को दंड देने का निश्चय करते हैं। अयन सभी से कहता है राम मंदिर जाने के लिए और साथ ही ये भी कहता है वहीं राधा का दंड भी निश्चित होगा। अब इधर पांचाल में दाऊ अपने पहलवानी का अभ्यास कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर कान्हा आते हैं और कहते हैं कि सही है, अभ्यास करिए, भविष्य में इसकी आपको आवश्यकता भी पड़ने वाली है। अब ये बात सुनकर दाऊ कहते हैं कि आखिर बात क्या है, तुमने इससे पूर्व भी मुझसे ऐसा कहा था, क्या होने वाला है भविष्य में? तभी कान्हा कहते हैं कि वक्त आने पे सब कुछ आपको पता चल जाएगा। वहाँ तभी दृष्टिदुम आता है और दृष्टिदुम कान्हा से आग्रह करते हैं कि पिताजी ने उनके लिए एक भव्य भोज का आयोजन किया और उसमें सम्मिलित होकर मान बढ़ाएँ। अब ये बात सुनकर कान्हा कहते हैं कि अवश्य मैं जरूर आऊँगा और उसके बाद कान्हा दाऊ से कहते हैं, दाऊ आज मुख्य अतिथि तो आप ही को बनाऊंगा, मैं जा रहा हूँ पांडवों के पास। अब दाऊ उन्हें रोकने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन हमेशा की तरह कान्हा तो कान्हा है, वो वहाँ से चले जाते हैं। इधर वन में Arjun फल को अपने तीर से तोड़ रहे होते हैं, तभी वहाँ पर माधव आते हैं और वो अपने तीर से तोड़ देते हैं फल को। अब ये देख के Arjun फिर से आश्चर्यचकित हो जाते हैं और कहते हैं कि आप ऐसी तीरंदाजी कैसे कर सकते हो, एक साधारण व्यापारी के बस की बात तो नहीं है। अब इस पर माधव कहते हैं कि तो क्या एक ब्राह्मण ही सिर्फ ऐसा कर सकता है, क्या कोई व्यापारी तीरंदाजी नहीं कर सकता? वहाँ पर भीम आते हैं और वो माधव यानी कान्हा के ऊपर गुस्सा करते हैं कि तुम यहाँ फिर आ गए, तुम्हारा क्या उद्देश्य है, तुम हमारा पीछा कर रहे हो। तभी कान्हा बताते हैं कि नहीं, आपको ज्ञात नहीं है लगता है, पांचाल नरेश की पुत्री द्रौपदी का विवाह अब निरस्त हो गया और अब उनका स्वयंवर आयोजित किया जाएगा। इसके लिए एक प्रतियोगिता रखी गई है जो कि एक तीर अंदाजी है। और ये बातें सुनकर वापस से Arjun द्रौपदी के विषय में सोचने लगते हैं। आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा जहां पर सभी योद्धा आएंगे और वहीं शुरू होगी प्रतियोगिता। तो आपको आज का एपिसोड कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए।